Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूँ आपके बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। आप सभी लोगों को जानकारी होगी कि हम लोग कंटिन्यूअसली आपको internship नोटिफिकेशंस के बारे में बता रहे हैं और अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स के जैसे जैसे इंटर्नशिप्स के नोटिफिकेशंस आ रहे हैं, उनकी एलिजिबिलिटी के बारे में ये सारी जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। आज इसी सिलसिले में मैं एक और वीडियो लेकर के आया हूं जिसमें मैं Satish Dhawan Space Centre, जिसको हम एस एच ए आर, जो श्रीहरिकोटा में भी, श्रीहरिकोटा में है, उसके रिलेटेड मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो अभी रिसेंटली ये जो एडवर्टाइजमेंट है ये मुझे नज़र आया था। तो यहाँ पे देखिए internship और project training schemes at D O S ISRO, इसके बारे में ये वीडियो होगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये इसका जो वेबसाइट है वो है, इसका डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मैं दे दूंगा ताकि आप डायरेक्टली क्लिक करके आ सकें। अब यहाँ पे शुरू करते हैं। देखिए internship project training schemes at D O S I S R O. अब ये internship जो Project Training है will be provided will provide a platform for the students for academic institutions who are pursuing graduation, post-graduation, research in the discipline of science, technology to interact with scientists, engineers in D O S ISRO centers units, which will help them to hone their technical skills and propelling them forward in the employment market. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं discipline of science and technology, यानी कि अगर आप ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं या रिसर्च में भी हैं और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में काम कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अब आपको पता ही है कि ये जो Satish Dhawan Space Centre S H A R है या ISRO है, ये देश की बहुत ही प्रेस्टीजियस ऑर्गेनाइजेशंस हैं और यहाँ पे जाने का मतलब या इसका टैग आपके साथ या आपके सीवी में लगने का मतलब कि आपका सीवी मल्टीपल लेवल्स बूस्ट हो जाएगा। तो आपको ज़रूर प्रयास करना चाहिए यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। I do not know कि ये बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स या बायोलॉजिकल साइंसेस के स्टूडेंट्स को किस तरीके से ट्रेन करते होंगे, क्योंकि इसके बारे में यहाँ पे कुछ भी दिया नहीं हुआ है और आप देख भी रहे हैं कि इन्फॉर्मेशन जो है काफ़ी लिमिटेड दी हुई है इसके ब्रोचर में और कहीं से भी इन्फॉर्मेशन मुझे मिली नहीं। अगर आपके पास कोई और इन्फॉर्मेशन होगी तो आप कमेंट सेक्शन में जा कर के ज़रूर बताइएगा कि और कौन-कौन से डोमेन्स में यहाँ पे ट्रेनिंग कराई जाती है। अगर आप में से किसी ने यहाँ पे पिछले साल या ट्रेनिंग कभी की होगी तो उसका भी एक्सपीरियंस ज़रूर बताइएगा। आगे चलते हैं कि किस तरीके से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं internship या Project work के लिए। तो आपको एक रिक्वेस्ट डालनी होगी जो कि इनकी Email ID पे होनी चाहिए, H R D D at S H A R dot G O V dot I N. तो ये head H R M Satish Dhawan Space Centre S H A R Sriharikota, ये इनका मतलब ये Email ID था और ये डिटेल्स दी हुई हैं। और ये लगभग एक महीने पहले, जिस भी दिन आपसे या जिस भी समय आपको शुरू करनी है ट्रेनिंग, उससे एक महीने पहले के समय में ये पहुंच जानी चाहिए। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी। बोनाफाइड सर्टिफिकेट या request letter from college, consolidated marksheet, memorandum of marks stating C G P A, copy of college Copy of any photo ID और कॉन्टैक्ट डिटेल्स। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कोई भी, मुझे नहीं नज़र आ रहा कि कोई भी एसओपी वगैरह यहाँ पे मांगा हुआ है। ज़्यादातर जो हाई लेवल के इंस्टीट्यूट्स होते हैं वहाँ पे एसओपी वगैरह मांगते हैं या राइटअप मांगते हैं कि क्यों आपको यहाँ पे आना है, इससे फ़ायदा क्या होगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि it is to be noted that a bonafide certificate और request letter should be on the letterhead of the institution duly signed by director, principal, HOD of the institution and should invariably contain all of the following details. तो ये सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे चाहिए होंगी, आप इसको ज़रूर भर के दे दें, ठीक है। अब जो भी एक्सेप्टेंस है या रिजेक्शन है वो आपको ईमेल के ज़रिए इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अब क्योंकि यहाँ पे कोई भी एसओपी वगैरह यहाँ राइटअप नहीं लिखना है, तो मुझे जहाँ तक ऐसा लगता है कि जो सिलेक्शन होगा वो ऑन द बेसिस ऑफ आपके एकेडमिक अचीवमेंट्स के बेसिस पे ही होगा या एकेडमिक एकोलेट्स के बेसिस पे ही होगा, तो ऐसा मुझे लगता है। बाकी आप जब अप्लाई करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.